हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का सिव एकेडेमी की चैनल पर वीडियो नमबर 118 में आज का वेलकम कॉल एंफोर दा मून, if you miss, you may hit star मून का गोल रब कर जगम चलते हैं, तब कभी गवा ऐसा होता है कि उस गोल तक हम नहीं पहुँच पाते तो क्या हुआ? हमें निराश नहीं होना है, क्योंकि you may hit a star मून ना सही, star तक तो हम पहुँची जाएंगे इसका मतलब यह हुआ कि किसी भी गोल तक जाने के लिए, किसी भी गोल को अचीव करने के लिए हमारे efforts हम अपने दिल से लगाते हैं, फिर भी अगर उस गोल को हम नहीं पा सकते तो हमारे efforts से, हमारे hard work से, हमारी की गई process से हमें कुछ न कुछ नया सिखने को जरूर मिलता है और उसके रिगारी एक अलग experience होता है, एक अलग field में कदाचित हमारी entry work ऐसा भी हो सकता है इसलिए जब कभी हमें अपने गोल तक ना पहुचें, तो हमें नीरास ना होकर अपने efforts को continue रखना है जर्नल की subsidiary book के इस chapter में आज हम डिसकस करने वाले हैं purchase return book हमारे previous videos में हमने purchase book, purchase book के regarding practical problems, उसके बाद sales book, sales book के regarding practical problems और इन दो नो बुक की legend accounts में कैसे posting करते हैं, उन सब भी points को cover कर दिया आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे purchase return book बिजनेस में कई बार ऐसा होता है कि किसी भी कारण वस हमने जो भी अपने supplier के पांस से purchase किया है वो हम उसे return करते हैं, मतलब अब हमें वो good नहीं चाहिए, उसके लिए कई सारे reason होते हैं तो जब ऐसा कभी होता है तो उसके regarding entry क्या होती है, कैसे होती है, वो हम आज समझेंगे purchase return book, generally purchase return के related entries हमने journal entry के हमारे chapter में, हमारे वीडियो में discuss कर ली थी पर आज हम देखेंगे कि कैसे चोबी हमारा credit transaction होता है, credit purchase होता है, वो जब हम return करते हैं, तो उसकी entry, उसकी book कैसे बनाते हैं subsidiary book, goods return to seller, जो भी goods हमने purchase की है, उसको हम जब seller को return करते हैं, तो हम जब जिस book में उसकी entry करते हैं, उसे कहते हैं purchase return book, not recorded non-good items, जो भी non-good item है, मतलब जिस चीज का हम business manufacturing करते हैं, उसके अलावा की जो कोई भी goods होती है, जो उसकी हम return करते हैं, तो यहाँ पे उसका record नहीं होता है, अब देखते हैं reasons, बहला है, goods are not as per sample, जब हम कहीं पर से purchase करना चाह रहे होते हैं, तो हम उसका sample देखते हैं और फिर हम order करते हैं, जब उस sample के मुताविक जो भी goods हमको दी गई है, वो नहीं है, मतलब as per quality वो भूब नहीं है, तो हम उसे return करते हैं, क्योंकि हमने जो sample देखा था, उससे ये good differ करती है, उसके बाद goods are defective, किसी भी कारणवास जो भी good हमको मिली है, वो defective है, उसमें किसी भी प्रकार की सकती है, मतलब उसके quality, जो standard हमने तई किया था, उससे down quality है, तो भी हम अपना purchase return करते हैं, goods are not as per order, चिस चीज का हमने order दिया था, वो नहीं आई, उसके बदले किसी दूसरी चीज आ गई है, तो मतलब कि हमारे order के मुताविकी चीज हमें नहीं मेले, तो भी हम उसे return करते हैं, late delivery resulted in refusal of customer, हमने जो order दिया था, हमने जो date दी थी, उस date के बाद हमको delivery मिलती है, और फिर हम जब उस गुर को अपने customer को देते हैं, तो वो late delivery का reason देकर, वो delivery लेने से refuse करते हैं, तो ऐसी situation में हम भी अपने supplier को अपना purchase return कर देते हैं, Purchaser prepare a debit note and send it to the supplier, अब जब हम कोई भी good purchase करते हैं, send करते हैं, तो ऐसी situation में invoice या तो हमें मिलता है, या तो हम देते हैं, यहाँ पे जब हम purchase return करते हैं, तो जो purchaser होता है, वो एक debit note prepare करता है, और वो अपने supplier को debit note पेजता है, debit note कैसी होती है, उसका एक specimen यहाँ पे दिया गया ह सबसे पहले आएगा हमारा address, उसके बाद debit note, यहाँ पे आएगी उसकी date, यहाँ पे debit note का number, फिर जिसको हम debit note बेज रहे हैं, यानि कि हमारा supplier, जिसको हम अपना किया हुआ purchase return करते हैं, उसका नाम आएगा, फिर यहाँ पे जो चीज, कितनी quantity है, कौन सी चीज है, यह हम लिख करेंगे कि यहाँ पे आ गई उसकी price और उसकी quantity डिप, जिसका total हमने यहाँ पे कर दिया है, अब जो भी trade discount purchase करते वक्त हमको मिला है, अब हमें वो तो नहीं लेना है, इसलिए अपनी price में से हम भी minus करेंगे trade discount, और यहाँ पे जो भी हमारी balance है, उसको हम इस तरह से writing words में लि उसकी यहाँ पे sign होती है, और यहाँ पे हम लिखेंगे e और oe, मतलब अगर किसी भी तरह की गलती होती है, तो उन लोगों को या हम लोगों को correction करने की उसमें छूट होती है, तो इस तरह से यह debit note बनाया जाता है, अब देखते है purchase return book का specimen, यानि कि जब हम purchase return book के regarding entries down और record कर नहीं होती है, तब हम उसे कैसे अपनी book में अपसी answer statement ड्रोग करेंगे, तो सबसे पेले यहाँ पे column होगा date का, उसके बाद होगा particular का, उसके बाद यहाँ पे होगा debit note number, purchase book जब हम बनाते हैं, तो यहाँ पे हम लिखते है invoice number, यहाँ पे purchase return book में सिर्फ इतना ही change है, कि हमें invoice कोई number नहीं लिखना है, हमें debit note number लिखना है, जैसे कि हमने debit note के example में देखा, कि हमने वहाँ पे लिखा था debit note number 150, तो अब जब उसको हम यहाँ पे record करेंगे, तो यहाँ पे हम 115 का number डालेंगे, उसके बाद लेजर फोल्ड होता है, उसके पाद details होती है, और उसके बाद यहा related debit note, debit note का एक example purchase return book का specimen, इन सब points को आज हमने देखा, नेस्ट हमारे वीडियो number 120, 19 में हम लेंगे एक example purchase return book with ledger posting, purchase return book के related transaction को देखेंगे, उसके बाद purchase return book में उससे कैसे record करते हैं, वो देखेंगे, और उस recording को अब हम ledger account में कैसे post करेंगे, वो सब हम हमारे वीडियो number 119 में डिसकास करेंगे, तब तक stay tuned with CA Academy, thank you